क्या सच में ये पॉसिबल है कि आप अपने घर से, अपने सिटी से, घर बैठे किसी भी टॉप की यूनिवर्सिटी से पढ़ाई कर सकते हैं? तो जवाब है हाँ, ये पॉसिबल है और बहुत आसान भी। आप अपनी UG या PG डिग्री ऑनलाइन मोड से या Distance मोड से कर सकते हैं, वो भी घर बैठे बैठे। दोस्तों, आपने ऑनलाइन और डिस्टेंस एजुकेशन का नाम तो सुना ही होगा। तो चलिए आज बात करते हैं कि ऑनलाइन या डिस्टेंस एजुकेशन सही है या गलत और कौन-कौन सी government approved top online university हैं India के अंदर जहां से आपको डिग्री करनी चाहिए। आजकल ऑनलाइन डिस्टेंस एजुकेशन काफी ट्रेंड में है, इसके बहुत सारे एडवांटेजेस भी हैं। इसकी फीस बहुत लेस होती है रेगुलर डिग्री के कंपेयर में, टाइम फ्लेक्सिबिलिटी मिलती है, रिकॉर्डेड और लाइव लेक्चर मिलते हैं जिससे आप जब टाइम मिले तब पढ़ाई कर सकते हो। ये पूरी तरह ऑनलाइन होते हैं, क्लासेस एग्जाम जब ऑनलाइन होते हैं तो आप अपने घर बैठे-बैठे कर सकते हो, तो आपके बाहर रहने खाने का कॉस्ट भी सेव हो जाता है। आपके पास पूरा टाइम होता है तो आप साथ-साथ कहीं भी जॉब कर सकते हो या कोई नई स्किल को सीख भी सकते हो। ये उनके लिए बहुत अच्छा ऑप्शन है जिनके फैमिली में फाइनेंशियल प्रॉब्लम है और वो घर से दूर नहीं जा सकते। बहुत सारे स्टूडेंट्स को ये लगता है कि ऑनलाइन या डिस्टेंस डिग्री की वैल्यू नहीं होती है, लेकिन ऐसा नहीं है दोस्तों, ये बस एक मिथ है, because as per UGC online distance degree is equivalent to regular offline degree. बस आपको ध्यान रखना है कि आप अपनी डिग्री किसी टॉप की गवर्नमेंट अप्रूव्ड यूनिवर्सिटी से कर रहे हो। तो अब मैं आपको एक फ्री वेबसाइट बताऊंगा जिसका नाम है college vidya. College vidya एक ऐसा वेबसाइट है जहां 70 प्लस गवर्नमेंट अप्रूव्ड ऑनलाइन या डिस्टेंस यूनिवर्सिटीज लिस्टेड हैं। यहां पर आप अपने budget, interest, student rating, placement assistance के बेसिस पे यूनिवर्सिटीज को कंपेयर करके आप अपने लिए सही ऑनलाइन यूनिवर्सिटी चूज कर सकते हो। और सबसे बड़ा एडवांटेज आपके पास यह है कि ये सारी यूनिवर्सिटीज ईएमआई का ऑप्शन देती हैं, जहां आप हर एक महीने इजी इंस्टॉलमेंट में पे कर सकते हो। ये सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट है। अब मैं आपको बताता हूं इस वेबसाइट को अपने कोर्स के लिए यूज किस तरह से आप कर सकते हैं इजी वे में। दोस्तों, ये है college vidya की वेबसाइट, इसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, जिस पर क्लिक करते ही आप इस वेबसाइट पर पहुंच जाएंगे। दोस्तों, यह college vidya की वेबसाइट पर आपको PG Courses मिल जाएंगे, UG Courses मिल जाएंगे, स्किलिंग एंड Certificate Courses और एडवांस Diploma, और साथ में आप ऑन कैंपस स्टडी अब्रॉड में भी कर सकते हैं। आप जिस भी कोर्स या सर्टिफिकेट पर क्लिक करेंगे उसकी पूरी कैटेगरी आपको मिल जाएगी, जैसे online MBA, dual MBA, distance MBA, executive MBA, MCA, MSc, आप यहां से कर सकते हैं दोस्तों। इवन अगर आप ऊपर की तरफ स्क्रॉल करेंगे तो यहां पर आपको सारे बेनिफिट्स दिखाई दे रहे हैं जो अभी हम डिस्कस कर चुके हैं दोस्तों।
यहाँ अगर आप एक्सप्लोर ऑल प्रोग्राम्स पर क्लिक करेंगे तो आपको वही कोर्सेज नीचे की तरफ मिल जाएंगे, जैसे PG, UG, skilling certificate, advance diploma और स्टडी ऑन बोर्ड कैंपस। आप इंटरेस्ट फ्री ईएमआई यहां से आप क्लिक कर कर देख सकते हैं और ये पॉपुलर कोर्सेज आपको यहां दिखाई दे रहे हैं। साथ में अगर आप TOP Universities को चेक करना चाहते हैं तो आप TOP Universities के इस स्क्रॉल पर क्लिक कीजिएगा तो आपको सारे के सारे कोर्सेज यहां दिखाई दे रहे हैं, चाहे वो मास्टर हो, चाहे बैचलर डिग्री हो, चाहे डिप्लोमा हो, ये सारे आपको यहां पर शो हो रहे हैं, आप कंपेयर कर सकते हैं। साथ में जो मैंने आपको एडेड बेनिफिट बताए थे वह यह है कि आप रिसोर्सेज पर क्लिक करेंगे तो आपको यहां पर सीवी या फिर वीडियो काउंसलिंग कैसे होती है, सीवी का कॉर्पोरेट क्या होता है, वो सारी चीजें आपको यहां पर मेंशन हो जाएंगी, जिन्हें क्लिक करके आप आसानी से देख सकते हैं। दोस्तों आप यहां से अगर आपका पहले से अकाउंट है तो साइन इन भी कर सकते हैं और आप नीचे की तरफ स्क्रॉल करेंगे तो आपको एक्सपर्ट की लिस्ट भी यहां पर शो हो जाएगी। दोस्तों इसके साथ साथ वह कैंडिडेट भी दिखाई देंगे जो यूज कर चुके हैं इस वेबसाइट को। इवन यहां college vidya की रेटिंग भी आपको दिखाई दे रही है। अब मैं इसको यूज करने का तरीका बता देता हूं जो कि बहुत ही सिंपल है। दोस्तों अगर आपको जो भी कोर्स करना है आप एक्सप्लोर ऑल प्रोग्राम्स पर क्लिक कर सकते हैं। मान लीजिए आपको PG Courses में कोई ऑनलाइन एमबीए करना है तो फिर आप इस डोमेन पर क्लिक करेंगे, यानी ऑनलाइन एमबीए पर आपने क्लिक किया, आपको इस तरीके का एक फॉर्म मिलेगा सिंपल, जहां पर आपको अपना जेंडर सिलेक्ट करना है, अपना पूरा नाम देना है, ईमेल देना है, मोबाइल नंबर देना है, डेट ऑफ बर्थ देना है, स्टेट यहां से सिलेक्ट करना है, जो सारी स्टेट यहां पर है, आपका स्पेशलाइजेशन यहां से सिलेक्ट करना है। अगर आपका डिसाइड नहीं है तो आप सबसे ऊपर का जो ऑप्शन है नॉट डिसाइडेड येट उस पर क्लिक कर सकते हैं और फाइंड बेस्ट यूनिवर्सिटी पर क्लिक कर दीजिएगा। इसके बाद आपको सिंपल कुछ क्वेश्चंस मिलते हैं जिसके आंसर आपको देते जाना है, जैसे क्या आप अभी वर्क कर रहे हैं तो आपको क्लिक करना होगा, आप कितने घंटे दे सकते हैं स्टडी के लिए आपको वो क्लिक करना होगा, आपका बजट क्या है वो आपको सिलेक्ट करना होगा, आपकी हाईएस्ट क्वालिफिकेशन यहां से सिलेक्ट करना है, क्या सबसे ज्यादा मैटर करता है आपको वह सिलेक्ट करना है, ईएमआई आप देखना चाहते हैं तो उसे क्लिक करना है, क्वालिफिकेशन स्कोर आपको क्लिक करना है, प्लेसमेंट सैलरी हाइक आपका एक ऑप्शन देना है। जब आप इन सारे ऑप्शन को क्लिक कर देंगे तो फिर आपको यहां पर सबमिट कर देना है। जस्ट कुछ सेकंड में यहां पर सारे ऑप्शन दिखाई दे रहे हैं जिन पर भी आपको एडमिशन लेना है अब आप यहां से ले सकते हैं एडमिशन। और साथ में जो ऑप्शन, जो क्वेश्चन के आंसर आपने दिए थे उसी के कंपेयर में आपने जो डिग्री चूज की है उससे रिलेटेड यहां पर सारे ऑप्शन अब आपको दिखाई दे रहे हैं। और आप देखेंगे कि सेमेस्टर वाइज और ईयर वाइज आपको यहां पर फीस भी शो हो रही है, जो लेस से लेकर हाई तक आपको यहां शो हो रही है और उससे रिलेटेड सारी यूनिवर्सिटीज के नाम यहां पर हैं जो आप देख सकते हो, कहां से अप्रूव्ड है वह अप्रूवल यहां पर दिया हुआ है, कितने स्टूडेंट ने चॉइस किया है, उसकी रेटिंग क्या है वो आपको यहां शो हो रही है।
साथ में अगर कोई भी कंफ्यूजन हो तो सीवी एडवाइजर भी यहाँ पर है, जिस पर क्लिक करके आप एडवाइस भी ले सकते हैं, जो कि लाइसेंस्ड एक्सपर्ट हैं। इवन आप एड टू कंपेयर पर क्लिक करके कंपेयर भी कर सकते हैं दो यूनिवर्सिटीज के बीच में, जो बहुत ही बेटर ऑप्शन है। मान लीजिए किसी भी यूनिवर्सिटी में आपको एडमिशन लेना है तो आप यहां पर क्लिक कर सकते हैं। जैसे मान लीजिए इस यूनिवर्सिटी में मुझे एडमिशन लेना हो या मैं सोच रहा हूं इसके बारे में इंफॉर्मेशन लेना, तो यहां पर मैं क्लिक कर दूंगा। इससे मुझे सारी की सारी इंफॉर्मेशन मिल जाएगी। जैसे मुझे यूनिवर्सिटी के बारे में मिल जाएगा, उसका अप्रूवल मुझे मिल जाएगा, फीस का ब्रेकअप मुझे मिल जाएगा, ई लर्निंग का एक्सपीरियंस मिल जाएगा, जिन वीडियोस को देख सकता हूं, एल्यूमिनाई टॉक एंड रिव्यूज मिल जाएंगे और प्लेसमेंट का सपोर्ट भी किन से मिल रहा है, वो सारी चीजें मुझे यहां पर मिल जाएंगी। साथ में दोस्तों आप यहां से सिलेबस भी फाइंड आउट कर सकते हैं और प्रॉस्पेक्टस भी यहां से डाउनलोड कर सकते हैं बस एक ही क्लिक से। प्रोसीड टू यूनिवर्सिटीज पर क्लिक करने के बाद आपको वह ऑप्शन भी मिल जाएगा कि आप अपना एक स्पेशलाइजेशन सिलेक्ट कर लें और प्रोसीड टू यूनिवर्सिटी पर क्लिक करेंगे तो आपको एक प्रॉस्पेक्टस भी मिल जाता है दोस्तों। और कुछ ही मिनट में आप उस वेबसाइट पर रीडायरेक्ट भी हो जाते हैं जहां से आप एडमिशन प्रोसेस को कर सकते हैं। लेकिन कोई भी कंफ्यूजन हो तो इसकी काउंसलिंग टीम यहां पर आपको पूरी तरह से एडवाइस भी कर देगी दोस्तों। ये देखिए मैं डायरेक्टली इस वेबसाइट पर पहुंच गया हूं जिसे मैंने सिलेक्ट किया था। साथ ही मुझे किस तरीके की डिग्री मिलेगी उसका भी एक पैटर्न यहां पर शो हो जाता है दोस्तों। तो ये आप आसानी से यूज कर सकते हैं और बहुत ही बेनिफिट है इस college vidya के, जिससे आप अपने लिए काफी सारे बेनिफिट उठा सकते हैं। तो इस तरह से आप यूज कर सकते हैं college vidya वेबसाइट को। आपको college vidya से ही एडमिशन लेना क्यों चाहिए, क्या है इसके बेनिफिट? दोस्तों इसके बेनिफिट यह होते हैं कि आपको एडमिशन के साथ ही डिग्री सपोर्ट भी मिल जाता है थ्रू आउट द कोर्स. इसके साथ ही आपको एक डेडिकेटेड काउंसलर भी मिल जाता है, आपका टाइम तो सेव होता ही है, साथ में प्लेसमेंट का सपोर्ट भी मिल जाता है। तो दोस्तों यह है college vidya के बेनिफिट। तो दोस्तों इस तरह से आपको college vidya वेबसाइट का यूज करना है। अभी भी आपको कोई क्वेरी हो तो आप कमेंट कीजिएगा, मैं उसको सॉल्व करने की कोशिश करूंगा। और वीडियो पसंद आया है तो लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा और उन लोगों के साथ जरूर शेयर कीजिएगा जिसको इनकी जरूरत है। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए all the best, bye bye and take care दोस्तों।